जय हिंद साथियों, आप सब लोगों का एक नए वीडियो में हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं SSC GD time and work PYQ questions लिए गए हैं, पार्ट टू है। इससे पहले हमने पार्ट वन वीडियो डाला हुआ है, आज ही मॉर्निंग में डाला है। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो उसको देख लीजिएगा। इसके बाद ये SSC GD में जो भी प्रश्न आए हुए हैं उन प्रश्नों को हम सॉल्व करा रहे हैं। इसमें यह देखने को मिलता है कि टाइप किस तरीके से SSC GD में प्रश्न पूछे जा रहे हैं, ये तरीका भी मिल जाता है, उस पर बेस्ड आप क्वेश्चन भी सॉल्व कर पाते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। टोटल इसमें पाँच प्रश्न हैं, पांचों प्रश्न जो हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, सभी के सभी प्रश्न आए हुए हैं, इसीलिए इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इस पर आगे भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, तो वीडियो को कंप्लीट देखना है। पहला प्रश्न दिया गया, एक किसी काम के तीन बटा पाँच भाग को बारह दिन में पूरा कर सकता है, बी उसी कार्य के दो बटा तीन भाग को आठ दिन में पूरा कर सकता है। ए और बी एक साथ इस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे? देखिए यहाँ पर ए किसी काम के, यानी इसको ऐसे लिखना है, ए जो है कितना भाग, तीन बटा पाँच भाग बारह दिन में कंप्लीट कर रहा है। तो ए के द्वारा कुल समय कितना लग जाएगा कंप्लीट करने में, तो बारह। अब ये संख्या इधर आ जाएगी तो ऊपर पाँच हो जाएगा और नीचे तीन। अब इसे सॉल्व करेंगे, तीन कम तीन, तीन चौके बारह हो जाएगा और पाँच चौका बीस। ठीक है, तो इस तरीके से ए जो है कुल समय लेगा बीस दिन का, तो ए जो है बीस दिन में उस कार्य को कंप्लीट कर लेगा, टोटल समय लगेगा। इसी तरीके से हम बी का निकाल लेते हैं। बी का फ्रैक्शन मान दिया गया है दो बटा तीन, काम करता है आठ दिन में कर लेता है, तो बी कितने दिनों में कार्य को कंप्लीट कर लेगा, तो आठ गुणे हो जाएगा ऊपर तीन और नीचे हो जाएगा दो, दो कम दो कटेगा, दो चौके आठ, तीन चौका बारह हो जाएगा यहाँ पर, यानी बी के द्वारा बारह दिन में कार्य कंप्लीट कर लिया जाएगा। ए जो है बीस दिन में कर सकता है, बी जो है बारह दिन में कार्य कर सकता है। अब इस तरीके से लिखने के बाद दोनों की हम निकालेंगे यहाँ पर एक लसा, यानी एलसीएम निकालेंगे दोनों नंबर्स का, बीस का और बारह का, तो इसका मिल जाएगा साठ मिलेगा। लसा कितना मिलेगा साठ, तो बीस से भी कट जाएगा तीन बार में, बारह से काटेंगे तो बारह पंचे साठ, यानी पाँच बार में लग जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर मिलेगा हमें टोटल वर्क मिल जाएगा। ठीक है, ए और बी एक साथ मिलकर कार्य कितने दिनों में कर सकते हैं। अब ध्यान से देखेंगे ए और बी, यानी ए की कार्यक्षमता तीन निकल के आई है, बी की कार्यक्षमता कितनी पाँच है। ठीक है, तो ए और बी की एक साथ में कार्यक्षमता यानी एक दिन की कितनी हो जाएगी, तो यहाँ पर दोनों की कार्यक्षमता को जोड़ेंगे तो पाँच तीन कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। ठीक है, तो ये इन दोनों की एक साथ की कार्य क्षमता है। तो कुल वर्क हमारा दिया गया कितना है साठ, तो ए और बी के द्वारा कुल कितना समय लिया जाएगा कार्य को कंप्लीट करने में, तो दोनों की क्षमता से हम इसे डिवाइड कर देते हैं। आठ से हम साठ को डिवाइड करेंगे तो ए बी के द्वारा कुल लिया गया समय निकल आएगा। तो आठ से भाग देंगे, डायरेक्टली लगाएंगे अट्ठासत्ती छप्पन, यानी सात बार लग जाएगा। अट्ठासत्ती छप्पन, तो छप्पन आएगा तो ऊपर बचेगा कितना, चार। अब चार कट जाएगी, चार कम चार, चार दूना आठ, तो इस तरीके से मिल जाएगा सात सही एक बटा दो। ठीक है, तो आंसर कितना हो जाएगा, सात सही एक बटा दो दिन। ठीक है, तो ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न पूछा गया, ए किसी काम को पंद्रह घंटे में कर सकता है, बी उसी काम को तीस घंटों में पूरा कर सकता है। यानी ए के द्वारा जो समय लिया जा रहा है वो पंद्रह घंटे में कार्य वो कर सकता है, बी जो है तीस घंटे में कार्य कर सकता है। अब दोनों का हमें लसा लेना है, तो लसा दोनों का मिलेगा कितना, तीस। पंद्रह से काटेंगे तो दो बार में लग जाएगा, तीस से भाग देंगे एक बार में लग जाएगा। तो ए की कार्य क्षमता कितनी, दो, बी की कार्य क्षमता कितनी है, एक। अब देखिए यहाँ पे ए द्वारा पाँच घंटे कार्य करने के बाद अब ए की कार्य क्षमता यहाँ पर दी कितनी है, तो ए की कार्य क्षमता हमने निकाली है दो। ठीक है, अब पाँच घंटे कार्य करने के बाद तो इसमें पाँच से गुणा कर देंगे। ठीक है, तो पाँच दूना कितना हो जाएगा, तो आप बताएंगे दस। कुल कार्य कितना था यहाँ पर तीस, टोटल कार्य कितना है तीस, तो रिमेनिंग वर्क आ जाएगा, यानी बचा हुआ शेष कार्य आ जाएगा। तो बचा कितना कार्य है, तो टोटल तीस में से दस को घटा देंगे तो कितना बचेगा कार्य, बीस कार्य। अब ये बीस कार्य जो है बी भी अब पूरा करने के लिए बी भी ए के साथ शामिल हो जाता है। अब देखिए बी पहले ये ए अकेला कर रहा था, अब पाँच घंटे में कितना कर लेगा, तो एक घंटे का कार्य दो था, तो पाँच घंटे में कितना हो जाएगा, पाँच दूना दस, वो कंप्लीट कर लेगा। अब उसके साथ पाँच घंटे के बाद फिर बी भी आ जाता है उसके साथ, यानी ए प्लस बी की एक साथ में कार्य क्षमता कितनी है, तो दोनों की क्षमता को जोड़ेंगे तो दो एक कितनी हो जाएगी, तीन, और टोटल कार्य बचा कितना है यहाँ पर बीस, तो बस टोटल बीस कार्य को यहाँ से भाग दे देंगे, तो दोनों के द्वारा जो कुल समय लिया गया वो निकल आएगा। तो तीन छः अट्ठारह और दो बटा तीन हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो होल नंबर में छः दिया गया है तो छः घंटे हो जाएंगे, कितने हो जाएंगे, छः घंटे। लेकिन दो बटा तीन को निकालेंगे, देखिए दो बटा जो तीन है एक घंटे का, यानी मिनट कितने होते हैं घंटे में, साठ, तो साठ मिनट का दो बटा तीन कितना हो जाएगा, तीन कम तीन, तीन दूना छः जीरो, तो बीस दूना चालीस, यानी चालीस मिनट हो जाएंगे। ठीक है, क्या हो जाएगा, चालीस मिनट, यानी छः घंटा चालीस मिनट इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन हमारा पहला राइट आंसर हो जाएगा, छः घंटा चालीस मिनट। अगला प्रश्न पूछा गया, देखिए गोविंद, रहीम और सुधीर नामक तीन व्यक्ति एक कार्य को क्रमशः आठ, बारह, पंद्रह दिनों में पूरा कर सकते हैं। यानी जी से लिख लेते हैं गोविंद और आर से लिख लेंगे रहीम और एस से लिख देंगे सुधीर। ठीक है, तो गोविंद जो हैं ये आठ घंटे में कार्य को पूरा कर लेते हैं, रहीम बारह घंटे में कर लेते हैं, सुधीर पंद्रह घंटे में कार्य को कंप्लीट कर लेते हैं। अब तीनों का हमें निकालना है, लासा निकालना है। तो तीनों का लासा कर लें तो हमें एक संख्या मिलेगी 120, जो आठ से भी कट जाती है, बारह से भी और पंद्रह से भी। तो पंद्रह अट्ठे हो जाएगा 120 और बारह दशाम एक सौ बीस यानी बारह बार में लग जाएगी। आठ से अगर भाग देंगे तो पंद्रह बार में लगेगी, आठ कम आठ पाँच बचेगा, आठ पंचे चालीस, तो यानी पंद्रह बार में कट जाएगी। यानी यहाँ पर गोविंद की कार्यक्षमता कितनी निकल के आ गई है, तो आप बताएंगे पंद्रह, और यहाँ पर रहीम की कार्यक्षमता बारह है और सुधीर की कार्यक्षमता आठ है। प्रश्न में पूछा गया यदि वे एक साथ मिलकर कार्य करते हैं तो कार्य को करने में लगने वाला समय ज्ञात करें। तीनों अगर एक साथ में कार्य करते हैं कितना समय लगेगा, तो सभी को यानी सभी की कार्यक्षमता को जोड़ लेंगे, यानी गोविंद, रहीम और सुधीर की एक दिन की कार्यक्षमता कितनी होगी, तो टोटल कार्यक्षमता को हम जोड़ेंगे। तो यहाँ पर देखिए पूरी की कार्यक्षमता अगर हम जोड़ें, सॉरी यहाँ पे बारह नहीं, यहाँ पे दस होगा, ध्यान रखिएगा मैंने गलती से लिख दिया था क्योंकि बारह दशा में एक सौ बीस कट जाएगी। तो पंद्रह दस और आठ, तो पंद्रह और दस जोड़ेंगे पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस में आठ जोड़ेंगे तैंतीस हो जाएगा। तो टोटल यहाँ पर एक दिन का कार्य तीनों का कितना निकलेगा, तो तैंतीस निकलेगा। कार्य क्षमता इनकी निकल आई है तैंतीस और कुल वर्क हमारा दिया गया है यानी एक सौ बीस, तो कुल समय कितना लगेगा हम निकाल सकते हैं। तो टोटल वर्क को डिवाइड करते हैं यानी 120 को डिवाइड करेंगे तीनों की एक दिन की कार्य क्षमता से, तो कितनी है तैंतीस है, तो तैंतीस से इसे भाग देंगे, तीन कम तीन, तीन कम तीन ग्यारह बार लग जाएगा, तीन चौके बारह एक जीरो, यानी चालीस बटा आ जाएगा यहाँ पर ग्यारह दिन। और यही ऑप्शन में पूछा गया है। और देख सकते हैं इस तरीके से कुछ प्रश्न जो हैं पीछे जब भी 2024 में ही पेपर हुआ था उसमें प्रश्न पूछे गए हैं। अगला प्रश्न पूछा गया, राकेश, महेश, पुनीश मिलकर 20 मिनट में एक कुर्सी बनाते हैं। तीनों मिलकर जो है यहाँ पर 20 मिनट में एक कुर्सी बना लेते हैं। राकेश और महेश मिलकर इसे 25 में मिनट में बना लेते हैं। पुनीश को अकेले उस कुर्सी को बनाने में कितना समय लगेगा? देखिए यहाँ पर राकेश हैं प्लस महेश प्लस पुनीश, यानी पी से पुनीश लिख लेते हैं। तीनों मिलकर जो हैं 20 मिनट में एक कुर्सी बनाते हैं। फिर से राकेश दिए गए हैं प्लस महेश, ठीक है, दोनों मिलकर 25 मिनट में कुर्सी बना सकते हैं। अब दोनों का हम यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो लासा दोनों संख्याओं का निकल के आएगा 100 निकलेगा, ठीक है। तो 25 से 4 बार में कट जाएगी संख्या ये 100, और 20 से अगर इस संख्या को भाग देंगे तो 5 बार में लग जाएगी। यानी तीनों की यहाँ पर एक साथ में कार्य क्षमता कितनी है, यहाँ पर 5। राम और सॉरी राकेश प्लस महेश की कार्य क्षमता दोनों की मिला के कितनी है, 4। तो यहाँ पर देखिए इन दोनों की यहाँ पर कार्य क्षमता यहाँ पर एक दिन की निकली हुई है 4। तो यहाँ से हम पुनीश की कार्य क्षमता निकाल सकते हैं। तो पुनीश की कार्य क्षमता के लिए तीनों की जो कार्य क्षमता है यहाँ पर एक दिन की वो है 5, और यहाँ पर राकेश और महेश की कार्य क्षमता कितनी है, 4। अगर हम इसमें से राकेश और महेश की कार्य क्षमता को घटा दें टोटल में से तो पुनीश की निकल आएगी। तो इस तरीके से माइनस करेंगे तो कार्य क्षमता कितनी मिलेगी, 1। तो यानी पुनीश की कार्य क्षमता कितनी है तो आप बताएंगे 1। अब पुनीश अकेले उस कार्य को कितने, यानी उस कुर्सी को बनाने में कितना समय लेगा, तो पुनीश का जो यहाँ पर समय रहेगा, तो पुनीश की कार्य क्षमता कितनी है 1, और टोटल समय कितना है 100। 100 को जब 1 से भाग देंगे तो 100 ही आएगा, यानी वो 100 मिनट में ही कुर्सी को बना पाएगा। तो पुनीश के द्वारा कुल समय जो लिया गया है वो है 100 मिनट। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर पहला सही हो जाएगा, 100 मिनट राइट आंसर। अगला प्रश्न पूछा गया, ए एक काम को 7 घंटे में पूरा कर सकता है, बी और सी इसे इक्कीस बटा चार घंटे में पूरा कर सकते हैं और सी और ए इसे सात बटा दो घंटे में पूरा कर सकते हैं। बी को अकेले इस काम को पूरा करने में कितना समय लगेगा। देखिए प्रश्न यह सब पूछे गए हैं, काफ़ी लंबे लंबे लग रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा टाइम टेकिंग टाइम टेकिंग वाले प्रश्न हैं तो थोड़ा सा तो समय लगेगा। देखिए यहाँ पर ए के द्वारा जो कार्य दिया गया बताया गया है, ए जो है 7 घंटे में कंप्लीट कर सकता है, ठीक है, 7 घंटे में काम को कर सकता है। बी और सी, तो यहाँ पर बी और प्लस सी दो मिलकर कार्य करते हैं तो वो इक्कीस बटा चार घंटे में कार्य कर सकते हैं। और बोला गया सी प्लस ए, तो सी प्लस ए मिलकर सात बटा दो घंटे में कार्य को कंप्लीट कर पाते हैं। तो बताना है इसमें बी को अकेले इस काम को कंप्लीट करने में कितना समय लगेगा। अब देखिए यहाँ पर तीनों संख्याओं का हमें लेना है लासा, तो लासा वो संख्या निकलेगी। देखिए लासा यहाँ पर बटे में संख्या दी है, जैसे सात बटा दो, इक्कीस बटा चार, यहाँ पे केवल संख्या सात है। तो ऊपर वाली संख्याओं का हमें लासा लेना है, जैसे सात, इक्कीस, सात का लासा लेना है, तो हमें मिलेगा लासा कितना, इक्कीस मिल जाएगा, क्योंकि सात से अगर भाग देंगे इक्कीस को कट जाएगी, और यहाँ पर ऊपर वाली संख्या इक्कीस से भाग देंगे इक्कीस को कट जाएगी, सात से भाग देंगे इक्कीस को कट जाएगी। तो अब हमें सात से जब इसको भाग देंगे तो तीन बार में संख्या ये कट जाती है। इक्कीस से जब इसको भाग देंगे यानी इक्कीस बटा चार से इसको भाग देना, तो कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए हमें इसको भाग देना, तो कैसे अब भाग देना सीखिए। यहाँ पर इक्कीस को भाग देना है इक्कीस बटा चार से भाग देना है। तो जब भी इस तरीके से लिखा जाता है तो भाग का साइन हटेगा तो चार ऊपर चली जाती है संख्या, इक्कीस नीचे। तो देखिए इक्कीस से इक्कीस कटेगा तो कितनी बार लग जाएगा, चार बार में लग जाएगा। यानी बी प्लस सी की यहाँ पर कार्य क्षमता कितनी आएगी, चार। इसी तरीके से हम यहाँ पर निकाल लेंगे तो इक्कीस गुणा यहाँ पर कितना हो जाएगा, और दो ऊपर हो जाएगा और इक्कीस नीचे हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे कितना था सात, ठीक है। तो सात कम सात, सात तीन इक्कीस, तीन दूना छः, यानी छः कार्य क्षमता निकल आएगी। तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना है, हमें बी की कार्य क्षमता को निकालना है, हमें इसकी कार्य क्षमता निकालनी है। तो यहाँ पर ए की कार्य क्षमता कितनी निकली, तीन। तो अगर हम सी प्लस ए में कार्य क्षमता अगर ए की रख दें, इसमें से माइनस कर दें, ये दोनों की कार्य क्षमता है। अगर ए की कार्य क्षमता हमने निकाली हुई कितनी, तीन है, अगर टोटल में से तीन को माइनस छः से हम अगर तीन को माइनस करें तो तीन क्षमता जो निकलेगी वो सी की निकल आएगी। सी की कितनी ही कार्य क्षमता, तीन है। अब सी की उठा के हम इसमें रख देते हैं कार्य क्षमता, इसके जगह पे तीन, ठीक है। अब इसकी यहाँ बी प्लस सी की कार्य क्षमता टोटल कितनी है, चार, ठीक है। तो बी प्लस सी की टोटल कार्य क्षमता कितनी है, चार। अब इसमें अगर सी के हम रख दें तीन, तो यानी चार से तीन को माइनस कर दें तो हमें एक क्षमता मिल जाएगी। तो इसकी कार्य क्षमता कितनी है, एक, यानी बी की कार्य क्षमता कितनी है, एक। अब यहाँ पर हमें बी का ही मान निकालना है, तो बी की कार्य क्षमता कितनी हमने निकाली, एक, और टोटल काम कितना है, इक्कीस। एक से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, इक्कीस ही आएगा, यानी वो इक्कीस घंटे में कार्य को कंप्लीट कर लेगा, ठीक है। किसके द्वारा, बी के द्वारा इक्कीस घंटे में कार्य पूरा हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना।